जब बात होती है एंटरप्रेन्योरशिप की, जब बात होती है बिज़नेस स्टार्टअप की, जब बात होती है कोई नया वेंचर करने की, तो हमेशा जो एक एक्साइटमेंट मैं अपने ब्लड में अपने अंदर फील करता हूँ वो मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकता। लेकिन इससे पहले मैं आ, कुछ चीज़ें, क्योंकि हमारी जो ज़्यादा तादाद हमारी बेटियों की है, तो उस हवाले से मैं आ, कुछ ज़्यादा बात करना चाहूँगा आज वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। लेकिन इससे पहले एक चीज़ मैं शेयर करूँगा कि इंसान के लिए दो दिन बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। एक वो दिन जिस दिन वो पैदा होता है और एक वो दिन जब उसको पता चलता है कि वो पैदा क्यों हुआ है। तो ये चीज़ जो है, अब जब पैदा हुए हैं, मेरे ख्याल हम सब यहाँ पे जितने भी लोग हैं सबके पास आईडी कार्ड मौजूद हैं, हमें पता है हम किस दिन पैदा हुए हैं। लेकिन जिस दिन आपको ये पता चल जाएगा कि आप पैदा क्यों हुए हैं, आपकी सक्सेस, आप जो भी कुछ करना चाहेंगे वो आपके रास्ते में वो चीज़ें, वो कामयाबियाँ आना शुरू हो जाएंगी। वो डेस्टिनेशन जहाँ पे आप जाना चाहते हैं वो आपको आ, मिल जाएगी। इस हवाले से जो सिर्फ एक मिनट लूँगा अपने पास्ट के हवाले से, जिस तरह अभी रहमतुल्लाह साहब माशाल्लाह उनके हवाले, उनके सामने अगर मैं कोई भी बात करूं तो वो एक सूरज को चिराग दिखाने के मुतरादिफ होगा। लेकिन मैं चाहूँगा कि आपसे मैं चीज़ शेयर करूँ। ये just across the road, Wahdat road पे मेरा स्कूल है, government pilot secondary high school, जहाँ से मैंने मैट्रिक किया था। गवर्नमेंट स्कूल है, साढ़े छः रुपये फ़ीस थी। एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से एक ताल्लुक़ था। पेरेंट्स दोनों टीचर थे, बहुत मेहनत से उन्होंने सिर्फ मुझे पढ़ाया और मैंने फिर ग्रेजुएशन यूईटी लाहौर से किया। बट उसके बाद एक चीज़ मैंने एक दिन महसूस की, एक सवाल मैंने अपने आप से किया और वो सवाल बड़ा इंटरेस्टिंग है जिसने मेरी ज़िंदगी को चेंज कर दिया। वो ये सवाल था कि यार क्या मैं अपनी ज़िंदगी में कभी भी होंडा सिविक कार ख़रीद सकूँगा? तो अनफॉर्चुनेटली जो आंसर था that was a no. उस दिन के बाद से मैंने अपनी सारी की सारी स्ट्रैटेजीज़, अपनी सारी की सारी जो लाइफ का जो पैटर्न था वो मैंने चेंज करना शुरू कर दिया।
जब तक आप अपने आप से क्वेश्चन नहीं करेंगे, आप तब तक अपनी ज़िंदगी में कुछ भी हासिल नहीं कर सकते जो आप चाहते हैं। और अगर आप अपने आप से क्वेश्चन करना शुरू कर देंगे तो आप अपनी ज़िंदगी में वो सब कुछ हासिल कर लेंगे जो आप चाहते हैं। क्योंकि ज़्यादा तादाद हमारी बेटियों की है, बहनों की है, तो मैं नॉर्मली मेरी भी घर में ख़वातीन जो हैं वो अक्सर डाइट प्लान बड़ा डिस्कस करती हैं। होपफुली आप लोग भी बड़े कॉन्शियस होंगे अपने डाइट प्लान के हवाले से, ख़वातीन बहुत ज़्यादा होती हैं। लेकिन क्या हमने कोई मेंटल डाइट प्लान के हवाले से आज तक कभी कोई डाइट प्लान बनाया कि मेंटल डाइट प्लान जो है अपने दिमाग को कौन सी हमें, हमारे दिमाग को ग़िज़ा क्या चाहिए? जिस तरह हमें जिस्म की ग़िज़ा इंपॉर्टेंट होती है, उसी तरह हमारे दिमाग को भी वो ग़िज़ा, वो इनपुट चाहिए। क्योंकि जो इनपुट जितनी प्रोडक्टिव होगी, आउटपुट उतनी ही बेहतर जो है वो सामने आएगी। और आप देखिएगा कि इनपुट के लिए अल्लाह ताला ने जो है वो दो आँखें और दो कान दिए हैं, और आउटपुट के लिए सिर्फ एक जगह से आप बात कर सकते हैं, ठीक है। तो इनपुट की बड़ी इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंस है कुदरत के हवाले से भी। इसलिए मैं आप सबसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आपको सुन के ये हैरत होगी कि मैं कभी भी कोई ऐसी चीज़ नहीं देखता, कोई ऐसा जो जिसकी मुझे कोई ज़बरदस्ती अगर कोई चीज़ मुझे देखनी पड़े। फॉर एग्ज़ाम्पल टेलीविज़न के प्रोग्राम्स, मैं टीवी नहीं देखता। मैं कोई भी चीज़ अगर देखनी हो तो मैं यूट्यूब जो है उसके ऊपर जो है वो डिपेंड करता हूँ। रीज़न कि जो इस वक्त हमारे जहन के अंदर जो इनपुट जा रही है, क्योंकि टीवी वो दिखा रहा है जो वो दिखाना चाह रहा है, और यूट्यूब वो चीज़ यूट्यूब पे आप देख सकते हैं जो आप खुद देखना चाह रहे हैं। तो ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये तो एक मेंटल डाइट प्लान के हवाले से मैंने आपसे बात की कि इसके ऊपर बड़ा फोकस करें, अच्छी बुक्स पढ़ें, इंस्पिरेशनल स्टोरीज़ पढ़ें, अपना ऑब्जर्वेशन को बेहतर करें अगर आप एक अच्छा बिज़नेस करना चाहते हैं। और स्टार्टअप के हवाले से एक बात आपसे करता चलूँ कि स्टार्टअप उस वक्त तक है जब तक आप बिज़नेस स्टार्ट नहीं करते। आप लोगों में से कोई हैं जो स्टार्टअप पे इंटरेस्टेड हैं या कोई स्टार्टअप करना चाहते हैं या कोई बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं? क्यों जी करना चाहते हैं? तो स्टार्टअप तो मेरी मेरा उसके ऊपर जो एक चीज़ है कि स्टार्टअप उस वक्त तक स्टार्टअप है जब तक आप बिज़नेस स्टार्ट नहीं करते। जब आपने स्टार्टअप का आगाज़ कर दिया, फिर वो स्टार्टअप नहीं है, फिर वो एक हार्ड कोर बिज़नेस है और उसको हार्ड कोर बिज़नेस की तरह ही करना चाहिए। तो उस हवाले से समुंदर कभी भी ये नहीं पूछता आपसे कि आपको तैरना आता है कि नहीं आता, ठीक है। तो जब आपने छलांग मार दी है तो फिर आपने तैरना है और उसकी आपको तैयारी करनी चाहिए। इसके साथ मैं कुछ चीज़ें आपसे शेयर करना चाहूँगा जो मेरे लिए एक इंस्पिरेशन, जो सबसे ज़्यादा जो चीज़ बनी और जिसको मैंने स्टडी करना शुरू किया, तो जिससे मेरी ज़िंदगी में का जो मकसद है वो चेंज हो गया। वो वो जो एक इनोवेशन के हवाले से कुछ मैं आपसे बातें करना शुरू करूँगा और वो रास्ते जो मैंने देखना शुरू किए, क्योंकि टाइम हमारे पास शॉर्ट है और चीज़ों को मैंने सम अप करना है। यासिर साहब मुझे फिर आप बता दीजिएगा कि कितना चीज़ देर में हमने, ठीक है, दो से तीन मिनट के अंदर मैं चीज़ों को कंक्लूड करूँगा। सूरह वाक़िया जो है उसने मुझे बहुत इंस्पायर किया। उसमें अल्लाह ताला ने बड़ा आ, एक बात जो खोल के बयान की है हमारे लिए वो बड़ी इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि जब क़यामत का दिन कायम हो जाएगा तो उस दिन हमारा जनरल कॉन्सेप्ट ये है कि दाएं हाथ वाले होंगे और बाएं हाथ वाले होंगे। क्या कोई तीसरी कैटेगरी भी होगी? आगे बढ़ने वाले, और वही आगे बढ़ने वाले बेशक वो आगे ही बढ़ने वाले हैं और वही अल्लाह के मुकर्रब हैं। तो कितने लोगों को ये वाली कैटेगरी का नहीं पता था? कोई बात नहीं, आगे बढ़ने वाले और वो आगे ही बढ़ने वाले हैं और वही अल्लाह के मुकर्रब हैं। तो ये तीसरी कैटेगरी है जो आपको बताती है कि अल्लाह को आगे बढ़ने वाले प्रोग्रेसिव लोग, लोगों के लिए आसानियाँ बांटने वाले कितने पसंद हैं। और जब ये चीज़ मैंने पढ़ी और उसके साथ ही मेरी ज़िंदगी का रुख और बदल गया और मेरी ज़िंदगी में मैंने लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करना शुरू की और अल्लाह ने मेरे लिए आसानियाँ पैदा करनी शुरू कर दी। मैं आ, एक दो तीन चीज़ें आपके साथ और फर्दर शेयर करूँगा कुरान के हवाले से ही। तीन चार जगह पे ये सारा कुछ हमें पता है, सिर्फ हम रिफ़्रेश करेंगे। सूरह फातिहा हम सब हर नमाज में पढ़ते हैं, उसकी आयात है कि इहदिना सिरातल मुस्तकीम, सीधा रास्ता, ठीक है, कि हमें सीधा रास्ता दिखा। अब सीधा रास्ता कौन सा है? अगली आयत क्या है?
सीधा रास्ता वो है जहाँ पे आपको अल्लाह ताला इनाम इकराम से नवाजते हैं, आपको फैसिलिटेट करते हैं, आपको आपकी ज़रूरियात पूरी होती हैं, आप खुश होते हैं, आप इंजॉय करते हैं। सीधा रास्ता वो है। और वो रास्ता जिस पे जिन लोगों पे गज़ब नहीं होता, जो लोग गुम, गुमराह नहीं होते, ये वो रास्ता है। और एक और चीज़ कि एक साथ ही अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, अल्लाह दोस्त किसका है? अल्लाह करीब उन लोगों के हैं जो आगे बढ़ने वाले हैं, दोस्त किनका है जो हाथ से काम करने वाले हैं। अभी बार बार ये बात कर रहे थे रहमत साहब, रहमतुल्लाह साहब ने कहा कि जी मैं मिस्त्री हूँ, मैं हाथ से काम करता हूँ। तो हाथ से काम करने वाली की शान तो ये है कि वो अल्लाह का दोस्त है, अलकासिब हबीबुल्लाह, ठीक है। और उसके बाद एक एंटरप्रेन्योर के अंदर जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ जिसकी मैंने बात की कि he never give up, it means कि वो इन अल्लाह मा साबिरीन, तो जो गिव अप नहीं करता वो साबिर होता है, और जो साबिर होता है अल्लाह ताला उसके साथ होता है, और जिसके साथ अल्लाह होता है वो सिरात मुस्तकीम पे होता है, और जो सिरात मुस्तकीम पे होता है उस पर इनामात की बारिश होती है, ठीक है। तो ये वो चीज़ें हैं जिसको अगर आप इम्प्लीमेंट कर लें अपनी लाइफ में तो आपकी ज़िंदगियाँ आसान से आसान तक तर होती जाएंगी। और दीन और दुनिया में कोई फ़र्क नहीं है। दुनिया वो जगह है जहाँ हम रहते हैं और दीन वो है जिस तरह हमने रहना है दुनिया में। इन चीज़ों को प्रैक्टिकली समझने की ज़रूरत है, प्रैक्टिकली समझने की ज़रूरत है, क्योंकि दीन का मतलब ये नहीं है कि टोपी, तस्बीह, दाढ़ी, शलवार कमीज़, अपना पहुँचे जो हैं टखनों से ऊपर, नहीं। ये एक बड़ी प्रैक्टिकल अप्रोच की बात है, ठीक है। और इसके साथ ही मैं आखिरी बात मैं ये कहूँगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लिए जो दुआ, जो ज़्यादा हमें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दुआ है वो क्या है? रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसना व फिल आखिराती हसना व किना अज़ाबन्नार। तो एक लफ्ज़ दुनिया के लिए और आखिरत के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लफ्ज़ का इंतखाब किया, हसना, एक लफ्ज़ का। तो मकसद ये है कि दुनिया का भी कंफर्ट हमें उसी तरह से मांगना चाहिए जिस तरह आखिरत का, और आखिरत का भी उस तरह से मांगना चाहिए जिस तरह से दुनिया का। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसको आप जब इम्प्लीमेंट करते हैं, क्योंकि देखें फिर आ, क्योंकि मेजॉरिटी हमारी ख़वातीन की है, तो खाना जो है वो सिर्फ नमक से नहीं अच्छा बनता, सिर्फ मिर्चों से नहीं अच्छा बनता, सिर्फ हल्दी से नहीं अच्छा बनता, सिर्फ गरम मसाले से, प्याज से, टमाटर से या किसी और चीज़ से। आप सब चीज़ों को इकट्ठा करके फिर अगर एक चीज़ पे जाते हैं तो फिर खाना बहुत अच्छा बनता है। तो आपको इंग्रेडिएंट्स सारे जो है सबका ध्यान रखना पड़ता है। इसी तरह आप जब बिज़नेस स्टार्ट करेंगे तो आपको अपनी तमाम तर जितनी भी आपकी खूबियां हैं उनको यकजान करके, इकट्ठा करके जब आप चलेंगे और इस बिज़नेस वर्ल्ड के समुंदर के अंदर जब आप छलांग लगाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला जब ये सारी चीज़ों पे आप अमल करेंगे तो एक स्मूथ सेलिंग जो है वो आप उसको डे वन से एंजॉय करना शुरू करेंगे। क्योंकि जब मैंने ये काम शुरू किया था तो आपको मैं एक बात बता दूं कि मैं दस हज़ार रुपये से बिज़नेस शुरू किया था और इस वक्त जो मेरी नेट वर्थ है वो अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो तकरीबन कोई सिक्सटीन हंड्रेड मिलियन है, तकरीबन एक अरब साठ करोड़ के करीब, ठीक है। तो ये सिर्फ़ और सिर्फ दस हज़ार रुपया और बारह साल की का जो है वो एक टाइम है और अभी ये सिलसिला चल रहा है। तो इसलिए इन सारी चीज़ों को सामने रखते हुए आपसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि ये आ, बिल्कुल भी ना सोचें कि आप इस वक्त किस स्टेज पे हैं, क्यों हैं। हमेशा अपने आप से सवाल करते रहें, हमेशा अपने आप से पूछते रहें कि आप जो कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, ठीक कर रहे हैं, और अपनी इनपुट के ऊपर बड़ा जो है वो फोकस करें, क्योंकि नेचर ने हमें इनपुट के लिए जो है वो ज़्यादा चीज़ें दी हैं, ठीक है। दो आंखें हैं, दो कान हैं, नाक है, ये सब इनपुट के लिए है, ठीक है। तो इस पे ज़्यादा फोकस करें तो आप देखेंगे कि आपकी ज़िंदगी बड़ी जल्दी बदल जाएगी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू.